हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Dream MISSION में। आज हम भारत की प्रमुख पहाड़ियों को लेके आए हैं। यहाँ भारत के जितने भी पहाड़ हैं और पहाड़ियाँ हैं उन सभी को यहाँ पर हमने इंक्लूड किया है। उनकी चोटी और उनसे जुड़ी कुछ कुछ अन्य बातें जो हैं एग्ज़ाम की दृष्टि से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाते हैं, तो उसको यहाँ पर हमने इंक्लूड किया है। तो चलिए यहाँ पर बिना देरी के शुरू करते हैं। पहला है यहाँ पर देखिए, पहला कहता है कि अरावली की पहाड़ियाँ जो है कहाँ पर है, तो ये देखिए यहाँ पर अरावली की पहाड़ियाँ जो है राजस्थान राज्य में है और इनकी सबसे ऊँची चोटी जो है अरावली की, उनका नाम है, उसका नाम है गुरु शिखर और ऊंचाई कितनी है तो 1722 मीटर ऊँचा है। इसे जो है दुनिया का सबसे पुरानी पहाड़ यानी भारत और पूरे वर्ल्ड का सबसे पुराना पहाड़ पहाड़ियाँ यहाँ पर अरावली को कहा जाता है। तो अरावली सब जरूर याद रखिएगा। दूसरा है यहाँ पर देखिए, दूसरा कहता है महेंद्रगिरी पहाड़ियाँ जो है किस राज्य में स्थित है, तो यहाँ पर देखिए उड़ीसा है। और यहाँ की जो चोटी है उड़ीसा की सबसे ऊँची चोटी जिसका नाम है देवमाली, 1622 मीटर देवमाली। तो आप इसे याद रखिएगा। महेंद्रगिरी जो है ये इससे थोड़ा सा कम ऊँचा है, 1500 के लगभग ऊँचा है, लेकिन यहाँ के सबसे ऊँची चोटी जो है वो है देवमाली। अगले नंबर की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए अगला नंबर पे हमने इंक्लूड किया है, देखिए यहाँ पर अगला नंबर पे है नीलगिरी की पहाड़ियाँ जो है किस राज्य में स्थित है, तो तमिलनाडु राज्य में स्थित है। और इनकी सबसे ऊँची चोटी जो है कौन है, तो उसका नाम है डोडा बेटा, जिसकी ऊंचाई जो है छब्बीस सौ सैंतीस मीटर है। अगला देखिए यहाँ पर चौथे नंबर पर है, यहाँ पर देखिए चौथा नंबर पर है कि पालनी की पहाड़ियाँ जो है वो किस राज्य में स्थित है, तो यहाँ पर देखिए तमिलनाडु राज्य में स्थित है पालनी की पहाड़ियाँ। और इसकी जो चोटी है उसका क्या नाम है, तो वंदरावु, जिसकी ऊंचाई जो है कितनी है 2533 मीटर एवरेज ऊंचाई। अगला फिर यहाँ पर देखिए तमिलनाडु राज्य से ही है सेवराय की पहाड़ियाँ जो है किस राज्य में स्थित है, तो यहाँ पर देखिए तमिलनाडु राज्य में स्थित है। अगला है कोली की पहाड़ियाँ किस राज्य में स्थित है, तो ये भी तमिलनाडु में स्थित है। सथुरागिरी की पहाड़ियाँ जो है किस राज्य में स्थित है, तो यहाँ पर भी देखिए तमिलनाडु राज्य में स्थित है। तो तमिलनाडु में बहुत ज़्यादा है, तो यहाँ पर हमने इंक्लूड किया है नीलगिरी, पालनी, सेवलाय, को, कोली और सथुरागिरी। अगले यहाँ पर बढ़ते हैं आठवें नंबर पर। यहाँ पर देखिए आठवां नंबर पर है इलायची की पहाड़ियाँ, जिसे कि कार्डमम की पहाड़ियाँ भी कहा जाता है, किस राज्य में स्थित है, तो केरल में स्थित है। और जो है अन्नामलाई जो है यहाँ पर सबसे ऊँची चोटी है इसकी, जिसकी ऊंचाई कितनी है, तो छब्बीस सौ पंचानवे मीटर। चलिए अगला बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए नौवें नंबर पर है नौवें नंबर पर है अन्नामलाई की पहाड़ियाँ जो है किस राज्य में स्थित है? तो यहाँ पर देखिए केरल राज्य में स्थित है अन्नामलाई की पहाड़ियाँ। और इसकी चोटी जो है सबसे ऊंची चोटी, इसका नाम क्या है? अन्नमुदी, जिसकी ऊंचाई छब्बीस सौ पंचानवे मीटर है। अगला यहाँ पर देखिए दसवां नंबर पर है, यहाँ पर देखिए दसवां नंबर पर है पोनमुदी की पहाड़ियाँ जो है किस राज्य में स्थित है? तो केरल में स्थित है और इसे कश्मीर ऑफ केरल भी कहा जाता है पोनमुदी की पहाड़ी को। तो ये इससे इम्पोर्टेंट बन जाता है कि कश्मीर ऑफ केरल किस पहाड़ी को कहा जाता है? तो पोनमुदी की पहाड़ी को, जो कि केरल राज्य में स्थित है। अगला यहाँ पर देखिए अगले नंबर पर है, यहाँ पर देखिए सतपुड़ा की पहाड़ियाँ जो है किस राज्य में स्थित है? तो यहाँ पर देखिए मध्य प्रदेश में स्थित है। ऊंची चोटी कौन सी है यहाँ पर? तो धूपगढ़, जिसकी ऊंचाई 1350 मीटर है। अगला है यहाँ पर देखिए महादेव की पहाड़ियाँ जो है किस राज्य में स्थित है? तो महादेव की पहाड़ियाँ मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है। और इस बार के एमटीएस के एग्जाम्स में किसी शिफ्ट में जो है वो पूछा गया है ये प्रश्न, ये हंड्रेड परसेंट। तो यहाँ से प्रश्न जो है आपके बनते हैं। चलिए अगले नंबर पर बढ़ते हैं। यहाँ पर तेरहवां नंबर यहाँ पर कहता है, तेरहवां नंबर पर है बरवानी की चूलगिरी की पहाड़ियाँ जो है किस राज्य में स्थित है? तो यहाँ पर देखिए मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है। और एक है चूलगिरी की पहाड़ियाँ जो किस राज्य में स्थित है? तो राजस्थान में है। तो बरवानी की चूलगिरी मध्य प्रदेश और केवल चूलगिरी जो है वो राजस्थान राज्य में स्थित है। तो आप इजीली याद कर सकते हैं, दिक्कत नहीं है। यहाँ पर देखिए अगला नंबर है चौदहवां नंबर, बाबा बुदन की पहाड़ियाँ जो है किस राज्य में स्थित है? तो यहाँ पर देखिए आपका सही हो जाएगा कर्नाटक राज्य में स्थित है। अगला देखिए यहाँ पर है ब्रह्मगिरी की पहाड़ियाँ जो है किस राज्य में स्थित है? तो यहाँ पर उत्तर हो जाएगा आपका कर्नाटक राज्य में स्थित है। यहाँ पर देखिए सोलहवें नंबर पर है पुष्पगिरी की पहाड़ियाँ जो है किस राज्य में स्थित है? तो कर्नाटक राज्य में स्थित है। तो कर्नाटक में आपको तीन याद करने हैं, बाबा बुदन की पहाड़ियाँ, ब्रह्मगिरी पहाड़ियाँ और पुष्पगिरी की पहाड़ियाँ। चलिए अब हम बढ़ते हैं यहाँ पर देखिए अगले प्रश्न, अगले नंबर यानी झारखंड पर। तो झारखंड में दो है यहाँ पर देखिए आपके, राजमहल की पहाड़ियाँ जो है किस राज्य में स्थित है? तो झारखंड में स्थित है। और विंध्याचल की पहाड़ियाँ जो कि झारखंड, एमपी और यूपी इन सभी भागों में फैला हुआ है विंध्याचल की पहाड़ियाँ। चलिए यहाँ पर देखिए अगले नंबर पर है मोस्ट इम्पोर्टेंट, ये भी प्रश्न जो है SSC, JSSC, Jharkhand SSC में मेरा भी पूछा गया था ये प्रश्न। मैकोल की पहाड़ी जो है किस राज्य में स्थित है? तो छत्तीसगढ़ में स्थित है। और चोटी जो है इसकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो अमरकंटक। और अमरकंटक से ही सोन नदी, नर्मदा नदी और महानदी का उद्गम स्थल है। तो ये इंपॉर्टेंट बन जाता है। मैकोल पहाड़ी किस राज्य में स्थित है? तो छत्तीसगढ़ में स्थित है। अगले प्रश्न यहाँ पर बढ़ते हैं, अगले नंबर अगला नंबर पर है यहाँ पर देखिए मिकिर की पहाड़ियाँ जो है किस राज्य में स्थित है? मोस्ट इंपोर्टेंट है, मिकिर की पहाड़ियाँ असम राज्य में स्थित है और इसकी ऊंची चोटी जो है उसका नाम है दुमबुचको। तो आप इसे याद रखिएगा, असम से एक ही है मिकिर की पहाड़ियाँ। अगले नंबर पर है यहाँ पर देखिए इक्कीसवां नंबर पर है मिसमी की पहाड़ियाँ और डाफला की पहाड़ियाँ, ये किस राज्य में स्थित है? तो यहाँ पर आपके देखिए अरुणाचल प्रदेश में स्थित है मिसमी की पहाड़ियाँ और डाफला की पहाड़ियाँ। पूर्वी भारत के एक और राज्य यहाँ पर देखिए मिजोरम में कौन सी पहाड़ी है? तो यहाँ पर देखिए लुसाई पहाड़ी जो है किस राज्य में स्थित है? तो मिजोरम में है। और इसकी चोटी जो है उसका क्या नाम है? तो पावंगपुई, जिसे कि ब्लू माउंटेन भी बोला जाता है, और इसकी ऊंचाई इक्कीस सौ सत्तावन मीटर है। तो ये आप याद रखिएगा लुसाई जो है किस राज्य में है? तो मिजोरम में है। अगला यहाँ पर देखिए चौबीसवां नंबर पर है आपका, चौबीसवां नंबर पर है यहाँ पर देखिए गिरनार की पहाड़ी जो है किस राज्य में स्थित है? तो गिरनार की पहाड़ी गुजरात राज्य में स्थित है। पच्चीसवां है यहाँ पर देखिए नल्लामला की पहाड़ी जो है किस राज्य में स्थित है? तो आंध्र प्रदेश में स्थित है। और इसकी ऊंची चोटी कौन सी है? तो वेरानी कोंड, जिसकी ऊंचाई 1100 मीटर है। अगला यहाँ पर देखिए बढ़ते हैं, अगला है यहाँ पर देखिए नागा की पहाड़ियाँ जो है किस राज्य में स्थित है? तो नागा से ही आप रिलेट कर सकते हैं, नागालैंड में स्थित है। ऊंची चोटी जो है वो कौन सी है? तो सारामती। और सारामती जो है पटकाई की पहाड़ियाँ की भी ऊंची चोटी है क्योंकि उससे जुड़ा ही ये पहाड़ी है। सत्ताईसवां नंबर पर यहाँ पर देखिए गारो, खासी, जैंतिया और निकिर की पहाड़ियाँ जो किस राज्य में स्थित है? तो मेघालय राज्य में स्थित है। हमने यहाँ पर जो है पूर्वी भारत के राज्यों की इसलिए इंक्लूड किया है क्योंकि पूर्वी भारत से प्रश्न जो है आजकल ज़्यादा एग्जाम्स में बन रहे हैं। अगले नंबर पर यहाँ पर इंक्लूड किया है भारत से बाहर पटकाई की पहाड़ियाँ जो किस राज्य में स्थित है? तो भारत म्यांमार के बॉर्डर पर स्थित है पटकाई की पहाड़ियाँ। ये प्रश्न जो है वो पूछा गया है एसएससी के एग्जाम्स में, तो इसलिए हमने यहाँ पर इसको इंक्लूड किया है। इस तरह की वीडियोस जो है Dream MISSION में लगातार आती रहेंगी, तो आप इन इसे ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए, क्योंकि यहाँ पर जो है आपको इस तरह से हम बताएंगे जो एग्जाम्स में हंड्रेड परसेंट पूछे जाने वाले हैं या फिर पूछे जाएंगे। तो हमारे साथ जुड़ जाइए, इस चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद आप सभी का हमारे साथ जुड़ने के लिए। Thank.